Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope all of you are fine and healthy. Today we are going to discuss about scrollbar control, which is on the page number 247. So open page number 247 from your book, uh, chapter number 8, Visual Basic Common Control. तो स्क्रॉल बार के बारे में डिस्कस करते हैं। तो स्क्रॉल बार किस लिए यूज़ होता है, ताकि जो टेक्स्ट होता है या फिर कुछ इमेज या फिर जो भी कंटेंट आप दिखाना चाहते हो वो एक अगर तो एक पेज पे पूरा नहीं आता तो उसको हम लोग स्क्रॉल करके नीचे जाके यानी कि उस पेज पेज को पेज डाउन करके हम लोग देख सकें कि बाकी कंटेंट क्या है, यानी कि बाकी कंटेंट को देखने के लिए हम लोग स्क्रॉल बार का यूज़ करते हैं। अब स्क्रॉल बार जो है वो या तो हॉरिजॉन्टली हो सकते हैं या वर्टिकली हो सकती हैं, ठीक है। विजुअल बेसिक में हम दो तरह के स्क्रॉल बार यूज़ करेंगे, वही वर्टिकल स्क्रॉल बार और हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ की बात की जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि मद्देनज़र रखनी चाहिए जब भी आप लोग स्क्रॉल बार को यूज़ करेंगे। इसमें सबसे पहले प्रॉपर्टी आ जाती है लार्ज चेंज। लार्ज चेंज का क्या मतलब है कि it, it specifies the amount of change in the value property of scroll bar when user click within the scroll bar shaft area, यानी कि यूज़र जब वो स्क्रॉल बार के यानी कि वो वाइट सा एरिया है, जैसे कि आप लोगों को नज़र आ रहा है ऊपर हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार की एक एग्जांपल दे के समझाया जा रहा है। तो अब ये स्क्रॉल बार है, ठीक है, इसके साइड पे एक एरो है, यानी कि ये इस साइड राइट साइड को जाने के लिए मूव कर, एक राइट साइड पे जो एरो है वो टेक्स्ट को यानी कि स्क्रीन को राइट साइड पे मूव करने के लिए यूज़ होगा। जो लेफ़्ट साइड पे एरो है वो स्क्रीन को लेफ़्ट साइड पे मूव करने के लिए यूज़ होगा। इसके बीच में आप लोग थंब भी लगा सकते हैं और उसके अलावा बार एरिया है बीच में जो हमारे पास वाइट सा एरिया है। अब वो जो बार एरिया है इसके ऊपर क्लिक करने से जो चेंज होकर होगा वो लार्ज चेंज होगा और वो हम स्पेसिफाई कर सकते हैं कि कितना चेंज करना चाहते हैं लार्ज चेंज प्रॉपर्टी को यूज़ करके। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं मैक्स। मैक्स क्या है? It indicate the amount of it it indicate the maximum value of scroll bar value property. इसके अंदर हम लोग स्क्रॉल बार की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो सेट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो सेट की गई होती है वो है thirty two seven sixty seven, ये वैल्यू सेट की गई होती है। और मिनिमम वैल्यू इसी तरह से वाइस वर्सा हो जाएगा और इसमें जो मिनिमम वैल्यू सेट की गई होती है बाय डिफ़ॉल्ट वो ज़ीरो होती है। और स्मॉल चेंज का बात कर ली जाए तो स्मॉल चेंज में भी यही है कि हम लोग अमाउंट ऑफ चेंज यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं जब यूज़र क्लिक करेगा इन एरोज़ को, ठीक है, जो कि आप लोगों को लेफ़्ट और राइट साइड पे नज़र आ रहे हैं in the horizontal scroll bar. इसके बाद लास्ट हमारे पास प्रॉपर्टी है value. This property contains the current position of scroll bar. Currently अभी हम लोग क्या चीज़ व्यू कर रहे हैं इसका हम लोग वैल्यू से गेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद कुछ इसके स्क्रॉल बार के इवेंट्स भी होते हैं। एक तो है चेंज, सबसे इम्पोर्टेंट, यानी कि चेंज इवेंट हमें बताता है कि स्क्रॉल बार के अंदर कुछ चेंज अकर हुआ है, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारे पास स्क्रॉल, स्क्रॉल बार यानी कि जब स्क्रॉल बार स्क्रॉलिंग कर रहा होगा उस टाइम पे जो इवेंट अकर होगा वो हमारे पास स्क्रॉल का है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि अब एक एग्जांपल है 8.19। ये एग्जांपल क्या कहती है कि आपने एक लेबल लगाना है और एक स्क्रॉल बार लगानी है अपने प्रोग्राम में, और उसके ऊपर होना क्या चाहिए, लेबल का साइज़ चेंज होना चाहिए by changing the position of scroll bar. Scroll bar के साइज़ मतलब कि स्क्रॉल बार की पोजीशन को चेंज करने से हमारे जो लेबल है उसका साइज़ चेंज होना चाहिए। तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या होगा, ये एक आप लोगों ने प्रोजेक्ट बना लेना है, स्टैंडर्ड ई एक्स सी प्रोजेक्ट बनाना है। उसके बाद आपने क्या करना है कि वहाँ पे एक लेबल लगा लेना है। लेबल के ऊपर आप लोग लिख लो, कैप्शन दे दो हेलो का, उसका साइज़ सेट कर दो 14, ठीक है। और उसके बाद आपने एक स्क्रॉल बार ऐड कर लेनी है अपने फॉर्म में, वो आप लोगों को टूल बॉक्स के अंदर से स्क्रॉल बार का ऑप्शन मिल जाएगा। और उसको मिनिमम वैल्यू क्या करनी है उसकी सेट कर देनी है 14 और मैक्सिमम वैल्यू उसकी सेट कर देनी है 36, ठीक है। और स्मॉल चेंज अगर स्मॉल चेंज को आप लोगों ने चेंज कर देना है, उस स्क्रॉल बार की प्रॉपर्टीज़ में जाके स्मॉल चेंज को 1 कर देना है और लार्ज चेंज को 4 कर देना है। यानी कि यूज़र जब इस वाइट स्पेस को क्लिक करेगा तो साइज़ जो होगा वो ज़्यादा तेज़ी से चेंज होगा, और जब यूज़र इन एरोज़ को क्लिक करेगा साइज़ वन बाय वन करके चेंज होगा, ठीक हो गया। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि उस बटन की डबल, उस बटन को डबल क्लिक करना है, सॉरी बटन को नहीं, आपने स्क्रॉल बार को डबल क्लिक करना है। स्क्रॉल बार को जैसे ही डबल क्लिक करोगे तो आप लोगों के पास ये कोड विंडो ओपन हो जाएगी। कोड विंडो के अंदर आपने क्या कोड लिख देना है, जो कि आप लोगों को नज़र आ रहा है कि लेबल वन जिसका हम साइज़ चेंज करना चाहते हैं। अब वो लेबल वन क्या है, वो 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 लेबल है जो कि जिसका हम अभी साइज़ चेंज कर रहे हैं। तो label one dot font size, उसके बाद आपने इज़ इक्वल टू करके H scroll one dot value, यानी कि ये जो स्क्रॉल बार की वजह से इसकी मद, स्क्रॉल बार की या फिर स्क्रॉलिंग की वजह से आपके इस लेबल का साइज़ चेंज होता जाएगा, यानी कि फ़ॉन्ट साइज़ चेंज होता जाएगा जैसे जैसे हम लोग स्क्रॉल बार को स्क्रॉल करेंगे। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे स्टेप सिक्स के अंदर नज़र आ रहा है कि करंट पोजीशन स्टार्टिंग में उसकी पोजीशन क्या थी, हेलो की साइज़ उसका फोर्टीन था, ठीक है। अब यहाँ पे फोर्टीन तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये है कि साइज़ उसका छोटा नज़र आ रहा है, ठीक है। जैसे ही स्क्रॉल बार थोड़ी सी आगे गई है तो आप लोगों को नज़र आ रहा है कि हेलो यानी कि टेक्स्ट का साइज़ इंक्रीज़ कर दिया गया है। तो ये आप लोग प्रैक्टिकली भी बड़ी ईजीली इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं इसकी, आप लोग कोशिश करेंगे प्रैक्टिकली इसको इम्प्लीमेंट करने की। अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फाइल लिस्ट बॉक्स की, which is which is another control on the page number 250, chapter number eight visual बेसिक कॉमन कंट्रोल, ठीक है। अब इसको ओपन कर लें तो इसको अंडरस्टैंड करते हैं। File list box is used to display all files in the current directory. When this control is used on the form it automatically displays all files in the list without writing code. इसकी यूज़ से हम लोग क्या कर सकते हैं कि करंट डायरेक्टरी के अंदर जितने भी फाइल्स, फोल्डर्स वगैरह पड़े हैं उनको हम लोग डिस्प्ले करने के लिए अपने फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं इस कंट्रोल को, ठीक है। यानी कि कोई फ़ाइल को सिलेक्ट करना चाहते हैं हम लोग, फ़ाइल को ऐड करना चाहते हैं, फ़ाइल ऐड तो नहीं होगी लेकिन फ़ाइल हम लोग डिस्प्ले कर सकते हैं फ़ाइल लिस्ट बॉक्स में, ठीक है। और उसके बाद क्या है कि इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। प्रॉपर्टीज़ बड़ी आसान है। सबसे पहले इसमें लिखा गया है कि file name, file name property आपको बताएगा कि जो सिलेक्टेड फ़ाइल है उसका नाम क्या है। आर्कीव प्रॉपर्टी है, archive files, either archive files जो हैं वो फ़ाइल लिस्ट बॉक्स के अंदर शो हो रही हैं कि नहीं, ये बुलियन प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये बता दे, बताएगा हमें। और हिडन फाइल भी बुलियन प्रॉपर्टी है, ये हमें बताएगा कि हिडन फाइल जो सी हैं वो हमने फॉर्म के अंदर शो करवानी है कि नहीं करवानी, ठीक है। इसके बाद मल्टी सेलेक्ट है, मल्टी सेलेक्ट प्रॉपर्टी को में हम ये स्पेसिफाई कर सकते हैं वेदर हम लोग मल्टीपल फाइल्स को सिलेक्ट कराना चाहते हैं या नहीं। पाथ, पाथ हम पाथ से हम लोग सिलेक्टेड फाइल का पाथ गेट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी डायरेक्टरीज का उसका पाथ होगा हम लोग गेट कर लेंगे। ये पाथ प्रॉपर्टी को यूज़ कर। पैटर्न है, पैटर्न की मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, फ़िल्टर कर सकते हैं जो उनसी फाइल्स हम लोग लिस्ट फाइल लिस्ट बॉक्स में डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। रीड ओनली फाइल्स का मतलब ये है कि आइदर रीड ओनली फाइल्स जो हैं वो डिस्प्ले हो रही हैं कि नहीं हो रही। इसके बाद क्या है, सिस्टम दिस, अब सिस्टम फाइल में, सिस्टम में भी एक फ़ाइल है स्पेसिफिक टाइप की जो कि हम लोग इस प्रॉपर्टी के अंदर स्पेसिफाई करेंगे कि सिस्टम फाइल हम लोग डिस्प्ले करवा रहे हैं या फिर देखना चाह रहे हैं अपनी फ़ाइल लिस्ट बॉक्स के अंदर या नहीं, ठीक हो गया। इसके बाद इसके कुछ इवेंट्स हैं। इवेंट्स में सबसे पहले सिंगल क्लिक है और डबल क्लिक है। सिंगल क्लिक, सिंगल क्लिक या उसको सिंपली क्लिक ही कहा जाता है। क्लिक का क्या मतलब है, this event occurs when the user click on file list box, यानी कि ये इवेंट कब अकर होगा, जैसे ही यूज़र फाइल लिस्ट बॉक्स को क्लिक करेगा और डबल क्लिक करने पे ये इवेंट डबल क्लिक वाला क्लिक मतलब कि अकर हो जाएगा, ठीक हो गया। इसके बाद इसके बाद क्या है कि combining drive list box, directory list box और फाइल लिस्ट बॉक्स। अब ये क्या है, सारी एक जैसी हैं, इनमें थोड़ा सा थोड़ा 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 डिफरेंस है। अब ड्राइव लिस्ट बॉक्स क्या है कि हमें ये बताता है कि जितनी ड्राइव्स हैं अपने कंप्यूटर के अंदर, आपके कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, वो डिस्प्ले करवाने के लिए हम लोग ड्राइव लिस्ट बॉक्स का यूज़ करते हैं। अब डायरेक्टरी लिस्ट बॉक्स है, जैसे कि नेम सजेस्ट कर रहे हैं कि कोई जितनी भी डायरेक्टरीज हैं उसको हम लोग चेक करने के लिए उसको उसके लिए हम लोग डायरेक्टरी लिस्ट बॉक्स का यूज़ करते हैं। और जो फाइल्स हैं, फाइल लिस्ट बॉक्स जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि फ़ाइल हम लोग फाइल्स को लिस्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं फाइल लिस्ट बॉक्स का, ठीक है। अब इसके बाद कुछ एग्जांपल है, एक एग्जांपल दी गई है 8.21, ये आपने कर लेनी है। अगर आप लोगों को समझ नहीं आएगी आप लोग ये मुझसे पूछ सकते हैं। That's it for today, we will meet again with the next video with the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़।